इतना ज़्यादा चार्जेस लेते हैं, मैं उसे एप्लिकेशन का रिव्यू करते हुए आप सबको साबधान कानने का कोजिस करता हूँ हाई गाइज, आज मैं फिर से और एक लोन एप्लिकेशन का रिव्यू करूंगा और मेरा जो experience है, ओही आज आप सबके साथ आसान भासा में स्यार कानने का कोजिस करूंगा दोस्तो, 2023 में लोन एप्लिकेशन बहुत ही जादा है, लेकिन जादा तर एप्लिकेशन जादा मत्रा में चेर्जेस लेते हैं, जादा मत्रा में इंटरेस्ट रेट लेते हैं और जी स्पोकर का एप्लिकेशन इदना ज़्यादा चार्जेस लेते हैं मैं उसे एप्लिकेशन का रिव्यू करते हुए आप सबको साबधान कानने का कोजिस करता हूँ चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्ले स्टोर पर ये एप्लिकेशन आप लोगों को मिल जाएगा एप्लिकेशन का नाम है डॉस लिज हाला कि मैं लिंक डेस्किप्ट्रेशन पर नहीं दिया हूँ क्योंकि इसे एप्लिकेशन को मैं पसंद नहीं करता हूँ चलिए मैं अप्लिकेशन का एबाउट सेक्शन पर विजिट करता हूँ और इस जगह पर ये मैंशन करके ये भी रख्या है कि ये RBI से रेजिस्टर्ड हुआ एक NBFC है और इसी NBFC का नाम है डॉस लिज एन फाइन्स प्राइबेट लिमिटेड अभी पाता नहीं ये NBFC सच में RBI के साथ जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है निचे बताया गया है लोन का Eligibility Criteria के बारे में अगर किसी का एज 21 साल से ज़्यादा है उनके पास वैलिड पैन काड वैलिड अधर काड है और एक वैलिड मांथली इंकम है साथ में बैंक अकाउंट है उतना ही काफी है उनक साल तक जा सकता है इसके interest rate सालहाना 10% से 24% होगा processing fee 1% से 6% के आंदर होगा और loan का एक example दिया हुआ है ये फालतू का चीज़े है चलिए हम निचे के तरह आप और स्कॉल करते है इस जगह पर contact करने का एक email id है साथ में एक address है about section को read करते हुए ज़दा तर लोग ये मान लेत है कि ये application सच में आच्छा है क्योंकि about section पर इनका email id भी मिल जाता है office address भी मिल जाता है और email id professionally मतलब खुद का domain से बाना के रखा है साथ में ये भी mention करके रखते है कि ये RBI से registered हुआ एक NBFC है और ये application release हुआ था 2022 को 1st November ठीक है हम चलते है पार्मिशन पर भाया calendar का पार्मिशन है camera का है contact का है location का है telephone के SMS का storage का मुझे अभी तक ये बता नहीं चला loan application storage का पार्मिशन लेके क्या करते है हलाकि जो genuine application है ओ application storage का पार्मिशन नहीं लेते है लेकिन जो application ज्यादा charges लेते है ज्यादा interest rate लेते है ओ ही लोग storage का पार्मिश करता हूं इस जगह पर देख लिजिए लोन का अलाग अलाग अफार है मेरे प्रोफाइल के केस पर 10,000 का अफार है 30,000 का अफार है 25,000 का भी अफार है और मैं इसी पार्टिकुलर एप्लिकेशन पर मेरा प्रोफाइल अल्रेडी बना लिया हूं क्योंकि मैं प्रोफाइल बनाऊंगा उसके बाद ही तो मेरा experience होगा और ओही तो आप सब के साथ मैं share करने का कोशिज करता हूँ इसी application पर प्रोफाइल बनाना बहुत ही simple है mobile number डालेंगे OTP verification करेंगे other card का photo submit करेंगे pan card का photo submit करेंगे अपना selfie submit करेंगे next step पर अपना basic सा details address बागेरा क्या करते हो monthly income इस पोकर का कुछ चीज़े होता है और 2-3 मिनिट के अंदर अंदर अपना profile बन जाता है हलाकि profile बनाने के लिए मैं किसी को recommend नहीं करूँगा क्योंकि ये application मेरे experience के आधर पर आच्छा नहीं है चलिए मैं loan के लिए apply करता हूँ और इस जगह पर मैं 10,000 बाला amount को ही choose कर लेता हूँ देखिए preview आज उका है मेरे profile के case पर मुझे 10,000 रुपीज का loan मिल रहा है 7 दिन के लिए वाया हो ही 7 दिन वाला चीज़ है और नीचे calculation बाताया गया है principal amount है 10,000 रुपीज मुझे interest payment करना पड़ेगा 46 रुपीज service फी नहीं है और मुझे total repayment करना पड़ेगा 10,000 रुपीज जो भी हो 7 दिन के लिए मुझे loan मिल रहा है और share post से 46 रुपीज ज़्यादा repayment करने के लिए मुझे यहां पर बाताया गया है लेकिन भाया इसका कहानी कुछ और है चलिए सेंसें लेटर नाम का जो option है इसके ओपर मैंने क्लिक करता हूँ और देख लिजिए पूरा calculation उल्टा सिधा हो जाता है यहां पर बाताया है आज का date कितना आप लोग देख लिजिए उससे पहले आज है 11 एप्रिल और मुझे repayment कानना पड़ेगा कि कब 17 एप्रिल को यानि सर्फ और सर्फ 7 दिन के लिए यह application मुझे लोन दे रहा है जिसका interest rate 0.06% पर डेक है सबसे अगर इसको monthly calculate किया जाएगा तो लागबाग 2 पारिशन के आसपास interest आता है 7 दिन का बात है तो ठीक है लेकिन भाईया इसका processing fee आप लोग देख लिजिए 3,347 रुपीज उपर से GST है 602 रुपीज का एक तो यह application मुझे 7 दिन के लिए लोन दे रहा है 10,000 रुपीज का उसी 10,000 amount के उपर processing fee और GST काट लिया जाएगा मतलब processing fee है 3,347 रुपीज और GST है 602 रुपीज अभी आप लोग मुझे बाताओ जो application मुझे 10,000 रुपीज लोन दे रहा है सिर्फ और सिर्फ साथ दिन के लिए और processing fee है लगभग 4,000 रुपीज मतलब मेरे account पर करेट होगा 6,000 रुपीज के आसपास और मुझे 7 दिन के बाद रिपेमेंट करना पड़ेगा 10,000 6,44 रुपीज सो इस पोकर का application को यूज करना चाहिए आप लोग मुझे comment में जोरुर बाताईजिएगा और मेरा मनना यही है जो application कम समय के लिए लोन देते है और interest या फिर processing fee बहुती ज़्यादा मत्र में चार्ज करते है ओ application को यूज करना नहीं चाहिए मैं इस application को फोड नहीं कह रहा हूँ नहीं fake कह रहा हूँ लेकिन मेरा जो experience है वो तो share करना बनता है और मेरे experience के अधर पार जो application साथ दिन के लिए 4000 रुपीज के आसपास processing फिल लेते है उसे application को वाट थू करना चाहिए भाई अभी बहुत लोग मुझे ये भी questions कर सकता है तो भाईया आज आपने जो application का review दिये हो ये application तो अच्छा नहीं है तो आच्छा application हम लोगों को मिलेगा कहा वीडियो का description को आप लोग चेक का लजएगा best loan name का एक section मिलेगा उसी particular link पर click करेंगे तो जो application आच्छा है जिनको मैं use किया हूँ उसी application को मैं suggest किया हूँ पुरा पुरा page खोल जाएगा आप लोग चाहे तो use करके देख सकते हो आगे आपना क्या कुछ experience है आगे आपना क्या क्या कुछ opinion है मेरे साथ share करना बिल्कुल न भूले मेरे साथ contact कानने के लिए call me for application का पुछ करना बिल्कुल न भूले वीडियो को आन तक देखने के लिए आप सब को दिल से धन्यवाद